इंडिया में जब भी हम ऑफ रोडिंग कार्स की बात करते हैं तो सबसे पहला नाम Mahindra Thar और गुरखा जैसी कारों का आता है। लेकिन इंडिया में कई सारी कंपनीज ऐसी भी है जो कि जल्द ही अपनी नई ऑफ रोडिंग कार्स को इंडिया में लॉन्च करने की प्लानिंग कर रही है। और उन्हीं में से एक कंपनी है Renault मोटर्स, जो कि जल्द ही अपनी नई off roading car Renault 4 EV को इंडिया में लॉन्च करने की प्लानिंग कर रही है, जो कि एक इलेक्ट्रिक ऑफ रोडिंग कार होने वाली है। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं जुनैद और आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं Renault की इस नई ऑफ रोडिंग कार के बारे में पूरा डिटेल में। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि Mahindra Thar इंडिया की सबसे ज़्यादा पॉपुलर ऑफ रोडिंग कार है और इसी के कारण इस कार का वेटिंग पीरियड भी काफ़ी लंबा है, जिसकी वजह से अगर आप इस कार को परचेज़ करना चाहते हैं तो आपको काफ़ी लंबा इंतज़ार करना पड़ जाता है। और अगर इस कार के अलावा आप इंडिया में कोई और कार खरीदना चाहें तो इस सेगमेंट में सिर्फ आपको एक ही ऑप्शन मिलता है, फोर्स गुरखा का। और इसी मौके को देखते हुए कई सारी कंपनीज इंडिया में अपनी नई ऑफ रोडिंग कार्स को लॉन्च करने की प्लानिंग कर रही है और उन्हीं कारों में से एक है Renault की ये फोर ई वी। हालांकि ये एक इलेक्ट्रिक कार है तो ये देखने वाली बात होगी कि पावर और टॉर्क के मामले में ये किस हद तक Mahindra Thar और गुरखा जैसी कारों को टक्कर दे पाती है। इसके अलावा अगर इस कार के अदर डिटेल्स की बात करें तो पहली बार इस एसयूवी का कॉन्सेप्ट मॉडल 2022 के पेरिस मोटर शो में पेश किया गया था और इस एसयूवी का प्रोडक्शन Renault की इलेक्ट्रिक कार Renault 5 EV के साथ ही शुरू किया जाएगा। ये कार 2025 तक इंडिया में लॉन्च की जा सकती है और इस कार को Renault 5 EV के ही C M F B E V platform पर तैयार किया जाएगा। और जैसा कि हम जानते हैं कि Mahindra Thar थ्री डोर्स के ऑप्शन के साथ आती है, जबकि Renault की ये कार फोर डोर्स के ऑप्शन के साथ आएगी। हालांकि महिंद्रा जल्द ही अपनी Thar के फाइव डोर मॉडल को भी इंडिया में लॉन्च करने वाले हैं, जो कि थ्री डोर Thar के मुकाबले ज़्यादा ऑफ रोडिंग कैपेबल और ज़्यादा बड़ी भी होगी। और Renault भी अपनी इस नई ईवी को खासकर ऑफ रोडिंग के लिए ही तैयार कर रहा है। ऐसे में उम्मीद है कि ये भी काफ़ी अच्छी ऑफ रोडिंग कार होगी। और इसी के साथ इसमें आपको 300 से 350 किलोमीटर तक की रेंज भी मिल जाएगी। इसके अलावा इस कार के फीचर्स और इसके डिज़ाइन की बात करें तो साइड से इस कार का कॉन्सेप्ट मॉडल काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर अपील देता है। इसके दरवाजों में मॉडर्न डोर हैंडल्स दिए गए हैं, वहीं इसके ओ आर वी एम को कैमरे में कन्वर्ट कर दिया गया है। इसके रियर की बात करें तो इसके रियर में एक क्वार्टर ग्लास दिया गया है, जिसकी वजह से इसकी विजिबिलिटी और बढ़ जाती है। इस कार के फ्रंट डिज़ाइन की बात करें तो इस कार के फ्रंट डिज़ाइन में फुल एलईडी लाइट का सेटअप दिया गया है और एक बड़ी सी ग्रिल और Renault का बड़ा सा लोगो भी दिया गया है, जिसकी वजह से इस कार का फ्रंट लुक भी काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर हो जाता है। इसमें लगी बड़ी एलईडीज़ काफ़ी आकर्षक दिखती हैं और इसमें टोटल चार एलईडी का सेटअप दिया गया है, जो कि इसके विजिबिलिटी को कई गुना बढ़ाने में मदद करती हैं। Renault 4 EV में roof rack mounted spare wheels मिलते हैं, जिसके कारण इसके ऑफ रोडिंग अपील में और भी बढ़ोतरी हो जाती है, जो आपको ऑफ रोडिंग के समय काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देंगे।
हालांकि कंपनी ने इसके मोटर पावर ट्रेन के बारे में कोई जानकारी नहीं दी है। उम्मीद है कि इस कार का उत्पादन 2024 में शुरू हो जाएगा और इसकी डिलीवरी जनवरी 2025 तक शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।